जिसको जिसको मौका मिले जाके साक्षात कृष्ण का दर्शन कर ले बाबा प्रेमानंद के रूप में वृंदावन में। साक्षात वो जो तुम बाबा देख रहे हो वो बाबा तो जा चुका है कब का। ये बाबा प्रेमानंद को जो आप देख रहे हो ना, इस वक्त साक्षात श्री कृष्ण उनके शरीर में विद्यमान है। वही अंदाज बोलने का, वही रौब वाला तरीका, वही लोगों से कहना कि बाहर निकलो, कहां बैठे हो तुम लोग। 6 महीना सूर्य नमस्कार और शांभवी क्रिया कर लो 6 महीना, और जीवन ना बदले।
जहां कंसंट्रेट हो जाओगे वहां मजा आएगा। जैसे जब स्त्री का हाथ पकड़ रहे हो तो दिमाग से विचार गायब हो गए, तभी वही तो मजा है। मजा क्या है? विचार शून्यता। जो विचार शून्यता पैदा कर दे वही मजा। वो जो डॉक्टर ने कहा था कि बाबा आज से 17 साल पहले कि बाबा तुम 2.5-2 साल और रहोगे, तो बाबा तो 2.5 साल बाद चले गए। इस देश में ऐसी बड़ी घटनाएं घटी हैं। जिसको जिसको मौका मिले जाके साक्षात कृष्ण का दर्शन कर ले बाबा प्रेमानंद के रूप में वृंदावन में। साक्षात। किडनी फेलियर और वो आदमी के अंदर इतनी चमक, वो आदमी अब नहीं है। जैसे जब बुद्ध वसुंधरा से मिलने गए, अपने घर गए तो उनके पिताजी मिले तो कहे सिद्धार्थ मैं तुमको सिंहासन अभी भी दे सकता हूं। कहले बाबूजी अब सिद्धार्थ है ही नहीं, अब जो आदमी आप देख रहे हो वो बिल्कुल अलग आदमी है। ऐसे वो जो वृंदावन में आदमी बैठा हुआ है ना, वो कोई इंसान नहीं है। वो इंद्रियों से, वो जो इंद्रियों वाला आदमी था उस शरीर के अंदर, वो जा चुका है। अब शुद्ध चैतन्य भगवान श्री कृष्ण का रूप महाराज प्रेमानंद। महाराज प्रेमानंद में
जब माइंड, सारा काम तुम्हारे मन को करना है, everything is done by your mind. सब कुछ जो भी तुम्हारे जीवन में क्रूशियल है, पढ़ना है मन से है, वर्शिप करना है मन से है, वॉर करना है मन से है, लव करना है मन से, सब कुछ मन से गवर्न हो रहा है। तो अगर हम इसको अलाइव कर लें, अलाइव, तो हम जो भी करेंगे वो एक्सेलेंट करेंगे, स्टैंडर्ड। मैं तुम लोगों से बार बार कहता हूं, बार बार कहता हूं कि भैया meditation को अपने जीवन का एक हिस्सा बना लो। जानवर नहीं कर सकते, एक्चुअली जानवर एम्बिशियस भी नहीं होते। कोई कुत्ता जंगल का राजा नहीं बनना चाहता, कोई जिराफ जंगल का राजा बनना नहीं चाहता, कोई हाथी जंगल का राजा नहीं बनना चाहता। शेर है तो है, जंगल में चुनाव नहीं होते।
इंसान में सब राजा बनना चाहते हैं सब, और 50 तरह का स्ट्रेस ले रखा है। फेल हो जाएंगे तो क्या होगा? तो फेल हो जाओगे। लोग क्या कहेंगे? लोग नहीं फेल हो गए तो भी कहेंगे।
आम आदमी वो है जिसको जो अदृश्य है वो दिखाई नहीं पड़ता, और इस दुनिया में जो अदृश्य है बस उसी की कीमत है। उसको तुम भगवान कहो। इसीलिए जितने बड़े बड़े पद पे लोग हैं उनको पब्लिक से बहुत दूर रहने की सलाह दी जाती है कि ज्यादा मत मिलो। डीएम से कहा जाता है ज्यादा मत मिलना बेटा, डेली निकलोगे इज्जत खत्म। महीने, 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने एक पब्लिक प्रोग्राम में चले गए तो लोग कहेंगे कि भैया डीएम साहब आए थे। कहता प्रेम बहुत जरूरी है जीवन में। अच्छा, तो रिक्शे वाले को कौन करता है? सम्मान बहुत जरूरी है जीवन में, तो रिक्शे वाले को कौन करता है? ऑनेस्टी बहुत जरूरी है। इस जीवन में जरूरी है शक्ति। कहता है इज्जत बहुत जरूरी है। क्या करोगे इज्जत का? शक्ति है, जो बेइज्जती करेगा तो लटका देंगे उल्टा। 6 महीना सूर्य नमस्कार, सूर्य नमस्कार और शांभवी क्रिया कर लो 6 महीना, और जीवन ना बदले। द्वंद करने के लिए थोड़ी, रोने के लिए थोड़ी। जवानी में अगर कोई आदमी रो रहा है तो वो फिर जवान है ही नहीं।